हेला दोस्तो कैसे हैं आप सब देखिए आज फिर से एक नया दियन का डॉर्मेट बनाने जा रहे हूं तो इसके लिए मैंने दो कलर काउन ले लिए है और नो नमबर की सलाय ले लिए है आप चाहें तो साड़े चुनी की पट्टी बना कर भी बना सकते हैं और उन से ही बना सक करते हैं और पहली सलाय से ही आपको मैं बताऊंगी कि कैसे बनेंगी इसके लिए मैंने देखिए इसमें 12 फंदे डाल लिए हैं देखिए 2, 4, 6, 8, 10, 12 तो मैं छोटा ही बना के बताऊंगी आप चाहें जितना बड़ा बनाए उससे साब से आप जूरे के साब से फंदे डाल तो देखिए इस्ट्से आप स्कॉब लिया इस तरह से एक फंदा हम बुनते हुए लाश्ट तक जाएंगे और दो फंदी हम छोड़ देंगे तो बारा फंदा है दस फंदा मैंने बुन लिए दो फंदी छोड़ देंगे सलाई को यहीं से पलट लेंगे अब इसे याट से हम बुनते हुए इसी तरह से और कुछ नहीं करना है और हमें और उल्ड़ उल्ड़ बुनके कम्प्लिट कर लेना है हम पहला पंदा उतार लेंगे धाग अपनी तरप करेंगे और इस तरह से बुनेंगे फिर से हम दो फंदे छोड़ देंगे दो फंदे पहले का दो फंदे छोड़ देए सलाई को पलट लेंगे अब यहीं से हम उल्टा डबूनते हुए यह सलाई भी कमप्लेट कर लेंगे पहला पंद उतारा धगा अपनी तरफ फिर से हम बूनते हुए देखे दो फंदे फिर से छोड़ दिये बहुत ही असान है यह डिजयन बनाना बस एक बार समझ लेंगे अच्छे से तो अराम से आप बना पाएंगे यह चोड़ी से कली बन रही है तो इसको हमें दो कलर से पांच कली बनाऊंगे तो देखे अब सारे फंदे मैंने बारा फंदे थे तो बारा फंदे मैंने दो दो करके छोड़ देगे अब यहां से क्या करना है कि इसको हम एक साथ सारे बुन लेंगे दो दो करके छोड़े थे तो अब हम सारे फंदे को बुनते लिए और कम्प्लेट करेंगे तो देखिए ये कम्प्लेट हो गई एक कली बन गई है अब यहां से हम इसमें दूसरी कलर एट करेंगे तुम सारे फंदे को बुनते लिए कम्प्लेट करेंगे लिए इस कलर से अब जिस तरह से मैंने ये बलू वाली कली बनाए बैसे ही इस कलर से भी हम बनाएंगे तो इस तरह से हम बनाते विए पांच कली तयार करेंगे दोनों कलर से दो-दो फंदे छोड़ेंगे बारा फंदे है तो उपर तक और फिर एक साथ बुनते विए कम्प्लेट करेंगे फिर उल्टेस एट से हम कलर चेंज कर लेंगे तो दो फंदे छोड़ेंगे इसलाइग को हीं से पलट लिए तो इस तरह से मैं पांच कली बना लिए ठिर तो आप देखिए ये 12 फंदे सैड है, तो 12 फंदे हम इस सैड से उठा लेंगे, तो कैसे उठाना है देखिए, इस तरह से हमें फंदे उठाना है, बहुत ही असानी से उठ जाएगा ये फंदे, हमें 12 फंदे इसी तरह से ले लेना है इसमें से न कम न ज़्यादा सिरिफ हमें 12 फंदे लेना है इसी तरह से तो देखिए कितने फंदे होगे हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस एगारा बारा बारा दुने 24 फंदे होगे तो अब देखिए यहां से हमें बुनना है तो अब हम यहां से बुलू कलर से नहीं इस कलर से बुनेंगे साथ में हमें से भी इस तरह से ले लेंगे हम सारे फंदे को इसी कलर से बुनेंगे तो देखिए सारे फंदे गुलिए अब क्या करेंगे अब हम क्या करेंगे यहां से हमें एक फंदा कम करना है फंदा कम करते हुए इसे बन बुनना है तो इसी कलर से बुनेंगे क्योंकि हमें चार से बुनना है तो दो यह लाइन कंप्लेट होगी बनके तो देखिए यह लाइन भी कंप्लेट होगे है अब हम फिर से एक फंदा कम करेंगे इस साट से भी दोनों साट से हमें एक एक फंदा कम कर लेना है और यह बुनते में इसी तरह से हमें कंप्लेट कर लेंगे से दी साट से भी तो देखिए यह सलाइब यह कंप्लेट हो गई तो देखिए दो लाइन बनके कंप्लेट हो गया है अब देखिए अब हम इसमें दूसरी कलर लगाएंगे यह बुलू वाले तो हम एक फंदा फिर से कम करेंगे तो इस से हम कम करेंगे दोगाई कर दिया एक फंदे कम हो गए अब हम इसी से बुनेंगे चाड़ सा लाए देखिए यह लाइन भी कंप्लेट हो गई फिर से हम फंदे कम करेंगे तो एक एक फंदा हमें दोनों साइड से कम करना है और चाड़ चाड़ सलाई एक कलर से हमें बुनना है यानि कि दो लाइन हमें कंप्लेट कर लेना है तो इसे तरह से मैं फंदे एक एक करते हुए कम कर लेती हूं दोनों साइड से फिर यह लास्ट के तीन फंदे बचेंगे फिर मैं आपको दिखाती हूं तो देखिए इसी तरह से हमें दो दो लाइन बुनते विये कंपलिट कर लेना है और दुनों तरफ से हमें फंदे कम करना है, इस तरह से, तो मैं बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाती हूँ, इस तरह से बना है, दुनों कलर से हमें, देखे, ये बनके कम्पलीट हो गए, तो तीन फंदे रहे गए हैं, तो अब हम ये तीन फंदे को भी कम कर लेंगे, तो द इस तरह से हमें एक फंदे निकाल लेंगे और इसको धागा को यहीं से कट कर देंगे और इसको भी हम कट कर लेंगे तो देखे यह बन के कम्प्लीट हो गया है एक कले तो इसे तरह से और बना देखे मैंने बना के कम्प्लीट कर लिया यह कली तो मैंने तीन कलर से यह चार कली तयार करी हूँ तो चार कली बन गई है अब इसे हमें सिलना है तो सिलना कैसे है इस तरह से हमें रखके सिलना है ये दोना आपने सामने और ये दोना आपने सामने तो इसको हम कैसे सिलेंगे तो अब देखे ये कली और ये कली एक साथ रहनी चाहिए और ये जो लाइन बनी है ये हमें मैच करके ही सिलना है इस तरह से इस तरह से हम रख लेंगे और इस तरह से हम सीलेंगे एक इस तरह से हम रख के और इसको हम मिला लेंगे यह कली है यह इसके साथ मिलनी चाहिए और यह लाइन जो है इसको हम इस तरह से हम खीच के और दोनों को मिला के सीलेंगे देखिए अब चाहें तो उनसे भी सील सकते हैं या धागा से भी सील सकते हैं मोटे वाले धागा आती है उससे तो हम उनसे सील लें इस तरह से में रखके और से लेना है देखे तो ये कली और ये कली आमने सामने है और ये लाइन भी बिल्कुल दुनों जॉइंट हो गया है तो इस तरह से हमें सिल्ला है तो चारो को मैं इस तरह से सिल्लेती हूँ फिर आगे मैं आपको दिखाती हूँ देखे बिल्कुल जॉइंट हो गया है देखिए मैंने सिल्गे कम्प्लीट कर लिया तो सिल्ले का बाद इसके लोग बहुत ही अच्छा लग रहा है तो आप लोग को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएगा लाइक सेर करना ना बुलिएगा जो लोग नहीं है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा मिलते अगला वीडियो